स्वागत है आपका Fifafooz में। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल भोज। आज के रिव्यू को बताने से पहले आपको एक क्विक ओवरलुक बताता हूं। बहुत सारे मुद्दे हैं, बहुत सारी बातें हैं और उन बातों तक कैसे पहुंचा जाए ये इस वीडियो में बताऊंगा। Pratik सहजपाल की जीत क्या मुफ्त की जीत थी? सबसे बड़ा सवाल। क्या ये वो जीत थी जहां पर जिसकी जो एक पैदाइश है वो एक नफरत पे टिकी है? Shamita करती है नफरत तेजा से, तेजा करती है Shamita से नफरत, जिसका परिणाम हुआ Pratik जीत गया। वो याद है ना आपको, दो बिल्लियों की लड़ाई में बंदर रोटी ले गया। तो क्या वही हुआ है? बात करेंगे। ShamitaShetty टास्क में बड़ी ही कन्वीनियंटली पलट गई, बट ऑब्वियस था। जिस बंदी ने पहले से ही बात बोली थी कि मैं तुझे साथ दूंगी, तेरा साथ दूंगी, वो बंदी पलट गई और इस तरीके से चीजें बोलने लग गई। उसका क्या, इसके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, Tejasswi Prakash पे आज गुस्सा भी आया, प्यार भी आया और थोड़ी सी दया भी आई। क्यों आई, इसके बारे में बात करेंगे। मिस्टर Karan Kundrra वो सही जा रहे हैं या फिर गलत, इसके बारे में बात करेंगे। तो स्वागत है आपका Fifafooz में। मैं आ गया हूं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल भोज। चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो दनादन फॉलो भी करें। दोस्तों, आप सभी दर्शकों को बताना चाहता हूं एक जरूरी इंपॉर्टेंट बात। जी हां, आज जब जिस तरीके से ShamitaShetty अपनी बात पर पलटी हैं, ओ बाप रे बाप, साफ तौर पे बंदी को बोल, बंदी ने बोल दिया था कि जब आवाज आएगी तब आपको अंदर एंट्री करनी है। देबोलीना राखी पहले से ही अंदर जा चुकी हैं। इन क्या कहती हैं कि ये, ये मेरा लुकआउट नहीं, ये लोग आपस में आप लोग डिसाइड करें। जबकि पहले ही अपना रूल बना चुकी थी कि जिसका पैर आएगा पहले लाइन से बाहर रहेगा, लेकिन जिसका पैर पहले आएगा उसको मैं <coughs> उसको मैं, अ, साइकिल पार्ट्स देने के लिए दूंगी। ठीक है, यहां पर बहुत ही कन्वीनियंटली, बहुत ही कन्वीनियंटली पलट गई ShamitaShetty। निशांत और, अ, तपस्या अपनी यानी कि रश्मि देसाई दोनों ही कहीं ना कहीं दोस्तों नहीं थे, अ, उस वक्त वहां पे, लाइन के बाहर थे वो, वो अंदर नहीं थे। अंदर कौन थे? अंदर थे Karan Kundrra। अंदर कौन थे? अंदर थी देबोलीना राखी। तो ऐसे में उनको कैसे दे दिया मौका? आप अपनी बातों से पलट गई। Karan ने सिंपल से तो बोला कि जो नहीं है उसको मौका दो।
निशांत को रश्मि को दो। लेकिन नहीं, Shamita ने यहाँ पे दोस्तों you know एक तरफा खेल खेल दिया। अब ये तो चलो उन्होंने इस तरीके का खेल खेला, क्यों खेला? क्योंकि उन्हें तेजस्वी को हराना था। जी हाँ, आज तेजस्वी के ऊपर लोगों ने आरोप लगाए हैं सोशल मीडिया में कि ये बंदी जो है सिंपैथी कार्ड खेल रही थी, ये बंदी ने जानबूझ के Pratik को मारा। सेम वही बात है, अगर आपको परेशानी हो रही है तो आप हाथ क्यों डाल रहे हो? जब आप टॉर्चर टास्क में बोलते हो कि आप उठ जाओ अगर मिर्ची विर्ची ज़्यादा हो रही होती है, you know मिर्ची विर्ची ज़्यादा हो रही होती है या कुछ ज़्यादा एक्सट्रीम टॉर्चर हो रहा होता है, आप उठ जाओ। आप उठते क्यों नहीं हो? सेम वही, अगर आपके हाथ में लग रही है तो हाथ क्यों डाल रहे हो आप? सिंपल सी बात है, सिंपल सा लॉजिक है। ये तो वही हुआ, Pratik को उसकी ही मेडिसिन का टेस्ट मिल गया। जी हाँ, चलिए दोस्तों, आज जब तेजस्वी कर रही थी, मार रही थी, तेजस्वी सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट कर रही थी। वो बंदा जो कि तेजस्वी से वेट में काफी ज्यादा बड़ा है, वो बंदा, सॉरी यहाँ पर ये आ, क्या Shamita कहती ना, लड़की लड़का मत करो, लड़की लड़का मत करो। मुझको बता दो, क्या बॉडी मास रेशियो के हिसाब से तेजस्वी का weight as compare to Pratik क्या बराबर होगा? वो दुबली पतली तेजस्वी और Pratik वो मुस्टंडा सा, क्या वो बराबर होगा? आप कैसे कह सकती हैं Shamita Shetty, आपने गलत बोला। Tejasswi Prakash की अगर बात करें दोस्तों, she was trying her level best. मुझे अच्छा लगा, मुझे Pratik की भी जिस तरीके से Pratik लड़ाई कर रहा था मुझे वो भी अच्छा लगा। बट मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ, एक एडवाइस देना चाहूँ, चाहता हूँ, जब अगर मैं घर पे होता मैं यही कहता कि Pratik भैया अगर हाथ में आपके लग रही है आप हटा दो, मत डालो आप हाथ बार बार क्यों डाल रहे हो आप, बिल्कुल मत डालो। अब इसके बाद दोस्तों Pratik Sehajpal उसी चीज का राग अल्पाने लगता है। यहां पर अगेन Pratik को है ना मुद्दा चाहिए होता है, वो है ना पता है बहुत कन्वीनियंटली पोक करता है। ये बात विशाल सिंह ने बोली थी जब वो घर पे आए थे, उनका इंटरव्यू भी जब मैंने लिया था ना, उन्होंने यही बात बोली थी विशाल सिंह ने कि Pratik बड़ा ही कन्वीनियंटली you know वो करता है, पोक करता है। ठीक है, Karan Kundrra का नाम लाने की क्या जरूरत थी बताना जरा। Karan Kundrra का नाम Pratik क्यों लेकर आया कि मैं तो इतना जेंटल होता हूं टास्क में। ये, ये एक्चुअल में देखा जाए ये देवोलीना के सेंटेंस थे। जब Pratik की नाक में लगी थी उस दौरान जो है देवोलीना ने बात बोली थी, राइट। तो यहाँ पर मुझे सिर्फ और सिर्फ एक बात कहनी है कि आपको Karan Kundrra को क्यों लाना था? क्यों? क्योंकि आपको पता था कि जब Karan Kundrra की गर्लफ्रेंड इस तरीके से लड़ रही है, मैं अगर Karan को बीच में लाऊंगा तो Karan बवाल मचाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये साफ तौर पे था, ये इंटेंशंस यही थे Pratik के और कुछ नहीं थे। ओके गाइस, चलिए उसके बाद फेयर डिसीजन आता है Shamita जी का, Tejasswi हार जाती है, बट वेल ट्राइड Tejasswi, बहुत अच्छा काम किया आपने। Pratik Sehajpal जीत जाता है, which was but obvious then. ठीक है, यहां पर ShamitaShetty मेन वर्डिक्ट में दोस्तों, हाँ सीधे सीधे Tejasswi को हरा देती है। उसके बाद बोलती बाप रे इस लड़की से तो मैं उलझ, उलझूंगी नहीं। ठीक है, आ, दोस्तों एक बात जो मुझे लगी कि जब, अ, ShamitaShetty को पूछा गया इंग्लिश को लेकर, अ, देबो और इनके बीच में, Tejasswi के बीच में, यहाँ पर उन्होंने बोला कि यार चलो ये तो आसान सी सज़ा है, देबो को दे देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वरना और क्रिएट हो जाएगा मुद्दा, इसीलिए दे दिया। देबो को सीधे कंटेंट दे दिया Tejasswi का। ठीक है, अब यहाँ पर, अ, दोस्तों Pratik ने फिर उसके बाद Pratik रोने लग जाता है। मुझे बुरा लगा, मुझे लगा कि Pratik कह रहा है कि इसने मुझे कितना परेशान किया, मेरी इमेज कितना ख़राब करने की कोशिश की। Pratik आप भी कम नहीं हो, खैर आप भी ऐसे ही करते हो, तो आपको वो कह सकते हैं taste of your own medicine, right. जो आप करते हो टास्क में वही आपको मिला है, और तो कुछ एक्स्ट्रा आपको नहीं मिला है। अब अगर आपने नोटिस किया तो राखी सावंत आज बहुत ज़्यादा Shamita Shamita कर रही थी Karan Kundrra के सामने। Karan Kundrra, यार देखो कभी-कभार ऐसा होता है कि जब, अ, you know, जब कोई रिलेशनशिप होता है, किसी दूसरे नाम से चिढ़ाया जाता है, बोल दिया। अब हर किसी का नहीं, Tejasswi कहती है कि मेरा होता तो मैं उसको जाती, मैं बोलती कि ए तू Karan मेरा बॉयफ्रेंड है, उसके बारे में कुछ मत बोल, तो तुझे भी यही कहना चाहिए था। मैं यहां पर कहना चाहता हूं कि Tejasswi, हर कोई अलग-अलग होता है, हर कोई अलग-अलग होता है और हर किसी के अलग-अलग सेंटिमेंट्स होते हैं, बात करने का तरीका होता है। हर कोई, पांच उंगलियां हैं, पांचों उंगली सेम नहीं हो सकती हैं Tejasswi. So how can you expect that? Karan उन बातों को हवा नहीं देते हैं, Karan उन बातों को तूल नहीं देते हैं, लेकिन आप चाहती हैं कि तूल मिले।
राइट। आप चाहती हैं कि तूल मिले उन बातों को। तेजस्वी प्रकाश एक तरफ कहती है, मुझे आज तेजस्वी का यह एटीट्यूड बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, वो ShamitaShetty की तरह पति पत्नी और वो का एंगल क्रिएट कर रही हैं दोस्तों। जी हाँ, तेजस्वी फैन को ये अच्छा लगे या बुरा, लेकिन मैं सच बोलूंगा और मैं सच बोलने से डरता नहीं हूं। पति पत्नी और वो का एंगल क्रिएट कर रही हैं जो ShamitaShetty ने ओटीटी में किया था। दिव्या अग्रवाल सिर्फ और सिर्फ एक, एक तरीके की फ्रेंड थी रक्वेश की, अगर आपने देखा होगा तो रक्वेश बापत की फ्रेंड थी, राइट। लेकिन शमिता वॉज, यहां उससे बात मत करना, तूने उसको लिपस्टिक क्यों दी, तू ये कर, तू वो कर, तू ऐसा कर, तू वैसा कर। What was that? उसी चीज को, ये बात तेजस्वी कहती है कि मैंने शमिता को अच्छी तरह देखा है अपने सीजन में, उसी चीज को यहां पर, अ, you know Tejasswi create करने की कोशिश कर रही है। हम सबको पता है यार, वो बंदी का ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है, वो क्यों Karan Kundrra पे लाइन मारेगी और Karan Kundrra क्यों उसको लाइन मारेगा। यहां पर वो कहती हैं कि मुझे तेरे पर पूरा भरोसा है करण, मुझे जो है तू प्यार लगता है, मुझे ये लगता है, मुझे वो लगता है, राइट। लेकिन वो जब वक्त आता है तो वो क्यों इस तरीके से भड़क जाती हैं कि तू जवाब नहीं दे रहा, तू ये नहीं कर रहा, तू वो नहीं कर रहा। What was all that? And I couldn't take that thing. मुझे ऐसा लगता है कि ये गलत है, सरासर गलत हुआ है ये। ओके, अब दोस्तों, हाँ, अब दोस्तों राखी सावंत की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। राखी सावंत जानबूझ के Karan Kundrra और तेजस्वी के बीच में रिफ्ट पैदा करने की कोशिश कर रही है। भाई मेरा घर है, मैं तो बोलूंगी, ये करूंगी, वो करूंगी, बोलने की आजादी ऐसा है वैसा है। अरे तो मैडम कुछ अच्छा भी तो बोल दो, हमेशा बकवास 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 बकवास, वाई? राखी सावंत की अगर बात करें दोस्तों तो राखी सावंत का जो एटीट्यूड हमें दिखा है वो कहीं ना कहीं गलत है, वो मुझे पसंद नहीं आया और वो बार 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 उस चीज़ को लाने की कोशिश कर रही थी। That was unnecessary and it's all pathetic, right. Okay, Karan ने जब तेजस्वी के साथ झगड़ा किया वो गुफा के अंदर, देखो यार तेजस्वी जैसी गर्लफ्रेंड अगर मुझे मिलती तो मैं इतना कहना चाहता हूँ कि स्पेशली वो वाली आदत उसकी जो बार बार बैक टू बैक बोलना है कि मैं ये करती मैं वो करती ऐसा वैसा, I really don't like it, I really don't. Karan ने आज जिस तरीके से बैक ऑफ किया इट वाज ऑल फाइन। अब मैं कहना चाहता हूँ कि मेकर्स क्यों नहीं, अ, बोलते तेजस्वी जो बात करती है बताना जरा। वो जो टास्क था नॉर वाला जो टास्क हुआ है, क्या आप जानते हो उसमें क्या बोला तेजस्वी ने? तो तेजस्वी ने बोला करण को कि हरामी तू मेरा मत खाने की कोशिश, तू मेरा मत चुरा कुत्ते, ये करके बात बोली है। मैंने इस पे वीडियो भी बनाई है। तो यहाँ पर Karan Kundrra फैंस तो भड़के हैं, Tejasswi की वाट लगा रहे हैं। हालांकि तेजस्वी और Karan की अपनी डेफिनेशन है, वो लोग आपस में प्यार में कुछ भी बोलते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर मेकर्स को कह रहा हूं कि अगर आप Karan Kundrra को एक टॉक्सिक बॉयफ्रेंड बना रहे हैं तो Tejasswi Prakash जिस तरीके से बातें कर रही हैं वो क्या है, मुझे क्लियर करके बताओ वो क्या है। खैर, अब दोस्तों अगर बात की जाए तो बिग बॉस के बिग हाउस में हाँ ये बर्तन वाला मुद्दा हुआ था सबसे अहम। बाप रे बाप, Pratik Sehajpal इतना स्मार्ट, इतना शाना, लेकिन उसकी शान पट्टी पकड़ी गई। घर वालों ने एक्सपोज कर दिया, बोल दिया साफ साफ कि भैया Pratik, जब तक अभी तुम जो है वीआईपी में नहीं थे, अभिजीत बिचुकले वीआईपी में थे, तब तक तुम जो है वीआईपी के लिए करते थे दादा दादा दादा। आज बर्तन के लिए कह रहे हो कि सब अपने अपने बर्तन खुद करेंगे। Karan ने बोला, Pratik ने इडियट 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 बोला, ठीक है, Karan को, Karan के सामने Tejasswi को। अब गुस्सा तो आएगा यार, परिवार है, Tejasswi उसकी गर्लफ्रेंड है और कल को फ्यूचर वाइफ भी बनेगी। तो यहां पर मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि ये बात समझनी चाहिए, ये बात समझनी चाहिए इनको जिनका नाम है मिस्टर Pratik Sehajpal. Pratik Sehajpal यहां पर इडियट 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 बोलता है, फिर ये गलत शब्द, मैं बताऊं पूरी कॉन्वर्जेशन क्या है, ये गलत कॉन्वर्जेशन थोड़ी ना, ये गलत वर्ड थोड़ी ना है, ये बात बोलते हैं Pratik, ठीक है। तो आपको बता दूं तो Karan कहते हैं ठीक है मैं तेरे को इडियट बोलता हूं चलेगा तेरे को, ठीक है, तेरे परिवार को इडियट बोलता हूं चलेगा तेरे को। भड़क गया था Pratik, लिटरली भड़क गया था। लड़ने कैसे आ गया था? वो जानबूझ के प्रवोक कर रहा है, उसको पता है ना कि Karan से उसको अच्छा खासा फुटेज मिलेगा। पिछले तीन चार हफ्तों से Pratik दिखा नहीं है अच्छे तरीके से, राइट। Pratik का जो जादू था वो कहीं ना कहीं दोस्तों फेड आउट हो गया है, राइट। तो ऐसे में आप क्या करें, वापस ट्रैक पे आना है तो किसी बड़े कॉन्टेंडर जो स्पेशली जिसे वीकेंड के बारे पे पूरा फुटेज दिया जाता है, आप उसी को टारगेट करोगे। तो Pratik यही कर रहा है, सिंपल सी बात है। आप back to back back to back Pratik जो है टारगेट कर रहे हो आप, विच वॉज अननेसेसरी। खैर यहां पर दोस्तों Pratik Sehajpal की अगर बात की जाए तो Pratik Sehajpal ने खेलने की तो बहुत अच्छी कोशिश की, बट सक्सेसफुल नहीं हो पाया वो, और कहीं ना कहीं वो पीछे रह गया, मुझे ऐसा लगता है। ओके, और कुछ हो रहा है सोशल मीडिया पे तो देखें ज़रा। हम्म, ओके सोशल मीडिया पे वीकेंड के वार के प्रोमो की चर्चाएं ज़्यादा हो रही हैं दोस्तों, जहां पे डांट पीटी है, जी हाँ, and okay very nice. So दोस्तों ऐसे में आप लोगों को क्या है कहना मुझे बताइए कमेंट करके। बिग बॉस के एक सेकेंड ना दोस्तों, अभी इस वक्त हाँ हैशटैग Pratik सहजपाल ट्रेंड कर रहा है, हैशटैग तेजा ट्रेंड कर रही है दोस्तों, और क्रेज़ ऑफ उमर रियाज, देखो उमर रियाज का अभी तक क्रेज़ चल रहा है, craze of Umar Riaz trend कर रहा है। और बी एक सेकेंड, और क्या क्या ट्रेंड कर रहा है देखें ज़रा दोस्तों आप लोगों के लिए स्पेशली एक्सक्लूसिव तरीके से कि आखिरकार और क्या क्या ट्रेंडिंग चल रहा है। BiggBoss15 self love, okay just a second मैं चेक कर रहा हूँ। ओके ओके Tejasswi को अनहाइजीनिक बोला जा रहा है यार। क्या कह रही है कि she put back her uneaten food, जूठा food into the main bowl and thoroughly mixed it, yuck, all the while coughing, so damn unhygienic. बाप रे, Tejasswi को अनहाइजीनिक कहा जा रहा है दोस्तों। इसके अलावा ओके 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 ओके, और क्या क्या चल रहा है। Trust me, a sensible human being never appreciate a piece of crap like this. Well Gauhar, हाँ गौहर खान आई हैं <coughs> और गौहर खान दोस्तों चीज़ें कर रही हैं। ShamitaShetty के लिए कह रहे हैं कि ट्रॉफी की हकदार हैं ShamitaShetty, बिल्कुल she is well deserving trophy की हकदार, मुझे ऐसा लगता है। एंड, uh, तो दोस्तों ठीक है, आपको क्या है कहना आ, बता दो मुझे कमेंट सेक्शन में। बने रहो चैनल के साथ, देखते रहो Fifafooz. चलता हूँ, अपना ख्याल रखें।